परिचाए ठीक है, तो आज मैं तुम्हें रेखाओं, किर्णों और कोणों के बारे में विस्तार से बताती हूँ बच्चों, इस पार्ट में हम कोणों और उनके प्रकारों के बारे में जानेंगे हम रेखाओं, रेखाओं के युग्मों तथा समानांतर रेखाओं के बारे में भी सीखेंगे उद्धिश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विभिन प्रकार के कोणों को पहचानना रेखाओं तथा रेखाओं के युग्मों का वर्णन करना समानांतर रेखाओं की व्याख्या करना अब लोकन रेखाओं कई प्रकार की होती हैं जिनका उप्योग आप एक आसान सा चित्र बनाने के लिए करते हैं आप एक साधारण घर, एक सूर्य इत्यादी बना सकते हैं, एवं आप इन चित्रों को निरूपित करने के लिए सरल रेखाओं का उप्योग करते हैं। आईए उप्योग होने वाली इन रेखाओं के विभिन प्रकारों को देखें। रेखा, एक रेखा का कोई प्रारंभिक बिंदू तथा अंत बिंदू नहीं होता है। आप दोनों दिशाओं में एक रेखा को असीम रूप से फैला सकते हैं। रेखा खंड, एक रेखा खंड का एक प्रारंभिक बिंदू तथा एक अंत बिंदू होता है। किरण एक किरण का आरंभिक बिंदू होता है, किन्तु अंत बिंदू नहीं होता है. कुण समान प्रारंभिक बिंदू वाली दो किरणों से एक कुण की रचना की जाती है. प्रारंभिक बिंदू को शीर्ष कहा जाता है, तथा किरणे कौन की भुजाएं कहलाती है संबंधित कौन एक कौन को दो किरणों के मिलन के रूप में परिभाशित किया जाता है, जिनका अंत बिंदू एक ही होता है कोण की भुजाएं दो किरने होती हैं, जबकि शीर्ष उसके उभै निष्ठ अंतबिंदू होते हैं चार प्रकार के कोण होते हैं, वे इस प्रकार हैं पूरक कोण, संपूरक कोण, आसन कोण, तथा उर्धवाधर कोण अब सभी कोण को संख्शेप में देखते हैं पूरक कोण, वे कोण होते हैं, जिनके दोनु कोणों की मापों का योग नब्बे अंश होता है संपूरक कोण, वे कोण होते हैं, जिनके दो कोणों की मापों का योग एक स्वस्थी अंश होता है आसन कोण वे कोण होते हैं जिनका एक उभैनिष्ठ शीर्ष होता है तथा एक उभैनिष्ठ भुजा होती है किंदू कोई अंतबिंदू उभैनिष्ठ नहीं होता है जिनकी भुजाएं उभै निष्ठ नहीं होती हैं ऐसी भुजाओं के रूप में किर्णों वाले आसन गोणों का युक्म एक रैखिक युक्म कहलाता है उर्द्वा धर कोण वे कोण होते हैं जिसके दोनों कोणों का एक शीर्ष उभै निष्ठ होता है तथा जिसकी भुजाएं दो रेखाओं का निर्मान करती है प्रतिच्छेदी रेखाएं दो रेखाएं अलग-अलग तरीकों से एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है आएے प्रतिच्छेदी रेखाएं वे रेखाएं होती है जिनका केवल एक और केवल एक ही बिंदू उभेनिष्ट होता है। ये उभेनिष्ट बिंदू प्रतिछेदन बिंदू कहलाता है। त्रियक छेदी रेखा एक त्रियक छेदी रेखा वो रेखा होती है जो दो रेखाओं को भिन बिंदूओं पर प्रतिछेदित करती है। कोणों की रचना की जाती है। त्रियक छेदी रेखा द्वारा निर्मित कोण। त्रियक छेदी रेखा से साथ प्रकार के कोणों की रचना की जाती है। वे इस प्रकार हैं। संगत कुण, अन्ता कुण, बाहे कुण, एकांतर अन्ता कुण, क्रमगत अन्ता कुण, एकांतर बाहे कुण, और क्रमगत बाहे कुण, उप्रोक्त कुणों के पारे में विस्तार से जानने के लिए उन पर क्लिक करें. समनांतर रेखाओं की त्रियक छेदी रेखा जब दो समनांतर रेखाओं को एक त्रियक छेदी रेखा के द्वारा काटा जाता है तब आप पाएंगे कि संगत कोण बराबर होते हैं एक अंतर अंतर कोण का प्रतेक युग्म समान होता है और अंतह कोणों का युग्म संपूरक होता है समानांतर रेखा दो रेखाएं समानांतर होती हैं यदि वे सदैव समान दूरी परिस्थित हों एवं आपस में कभी नहीं मिलती हों आप त्रियक छेदी रेखा द्वारा काट कर भी इसकी जाच कर सकते हैं कि रेखाएं समानांतर हैं अथवा नहीं यदि उनके संगत कों समान होते हैं एकांतर अंतह कोण के युग्म समान एवं संपूरक होते हैं तब रेखाओं को समानांतर होना चाहिए सारांश आईए हमने जो कुछ भी सीखा है उसे संग्शेप में दोहराएं रेखाओं का कोई प्रारंभिक बिंदू नहीं होता है एक रेखा खंड का केवल एक प्रारंभिक तथा अंत बिंदू होता है इसी प्रकार एक किरण का प्रारंभिक बिंदू होता है किन्तु कोई अंत बिंदू नहीं होता है एक समान प्रारंभिक बिंदुओं वाली दो किरणों से एक कूण की रचना की जाती है दो रेखाएं चार तरीकों से परस पर जुड़ी हुई होती है प्रतिच्छेदी रेखाएं, त्रियक्छेदी रेखाएं, त्रियक्छेदी रेखाओं के कूण तथा समनांतर रेखाओं की तिलियक्षे दी रेखाएं यदि संगत कोणों की मापें तथा एकांतर अंता कोणों के युग्म समान होते हैं तब रेखाएं समनांतर होनी चाहिए